मुद्दई लाख बुरा चाहे तो क्या होता है, वही होता है जो मंजूरे खुदा होता है। और ये कहावत पूरी तरह से लग रहा था कि RCB पे फिट बैठ रही है। शुरुआत इनकी बड़ी गड़बड़ हुई, आठ मुकाबलों में सात मैचेज हार के लग रहा था कि अब बाहर जाने वाले हैं, लेकिन भाई ईश्वर को कुछ और मंजूर था, इनके प्लेयर्स को कुछ और मंजूर था। फिर इस टीम ने जज्बा दिखाया और लगातार पांच मैचेज जीते और फिर लगा ना कि सारे कायनात मिलकर चाहते हैं कि RCB इस बार प्लेऑफ में पहुंचे। लेकिन भाई उसके बाद फिर लगा कि अब ईश्वर इनके पक्ष में नहीं है। भाई इनको दो बड़े झटके एकाएक लग गए, एक तो कुछ प्लेयर्स बाहर हो गए और साथ ही साथ अब इनके प्लेऑफ में पहुंचने में ना ईश्वरी कृपा की भी जरूरत है। कौन सी कृपा की जरूरत है वो भी हम देखेंगे और ये भी देखने की कोशिश करेंगे कि कृपा बरसेगी कि नहीं, तो सब कुछ हम देखेंगे। साथ ही साथ हम इस वीडियो में ये भी कवर करने वाले हैं कि RCB के प्लेऑफ में पहुंचने के क्या चांसेज हैं, इनके प्लेइंग इलेवन में क्या बदलाव होंगे अगले मैच में और क्या स्थितियां हैं और क्या इनके साथ गड़बड़ होने वाली है। नमस्कार, मैं हूं आपका फेवरेट सिद्धांत त्रिपाठी और हम इस वीडियो में बेसिकली RCB के आगे के जो मामले बचे हुए हैं ना उसकी बात करेंगे कि प्लेऑफ के चांसेस क्या हैं, बाकी प्लेइंग इलेवन वो सब जो अभी हमने डिस्कस किया। तो स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले देखते हैं इनका कैसा परफॉर्मेंस रहा। शुरुआत के सात मैचेज हार गए आठ में से और लग रहा था बाहर हैं, ठीक है। तो फिर उसके बाद पांच मैचेज जीत के अब ये प्लेऑफ के दौड़ में बने हुए हैं। तो आइए देखते हैं कि प्लेऑफ में पहुंचने के लिए इनको करना क्या होगा। तो अगर ये आप देख रहे होंगे तो टॉप के सात टीमों के ये वो हैं, क्योंकि जो बचे तीन एलिमिनेट हो गए हैं उनको मैंने यहां पे नहीं रखा हुआ है, ठीक है। तो अब प्लेऑफ में किसके किसके पहुंचने के चांसेज हैं एक तरीके से मैं आपको बता दूं तो इसमें आप लखनऊ का इतना नीचे मतलब नेट रन रेट चल रहा है ना कि ये सात मुकाबले जीत के भी ना अभी अगर देखेंगे लॉजिकली पॉसिबल है, मैथमेटिकली पॉसिबल है, लेकिन रियलिटी में एलएसजी भी बाहर हो चुकी है। तो कुल मिला के मुकाबला इन छह टीमों में है जिसमें ये दो ऑटोमेटिक क्यू हो चुके हैं, मतलब इनके नाम के आगे क्यू लग चुका है। तो दो टीमें क्वालिफाई हो चुकी हैं, अब बचे हैं एक दो तीन चार। तो मुश्किल से इन चार टीमों में रेस है और ये टीम को आप ऑलरेडी एलिमिनेट कर सकते हैं क्योंकि ये टीम बाहर हो चुकी है, इनके पहुंचने के चांसेस ना के बराबर है, ठीक है। मैथमेटिकली पॉसिबल है लेकिन होता है ना कि रियलिटी में वो अचीव नहीं किया जा सकता, इतने पॉजिटिव में ये आ ही नहीं पाएंगे। तो कुल मिला के एलएसजी बाहर हो चुकी है और इनके पहुंचने के बहुत ही कम चांसेज हैं, अनटिल अनलेस की बहुत बड़े मार्जिन से ना जीत जाए, जो लगभग इम्पॉसिबल सा है, ठीक है। तो ये ध्यान देना है। अब बचे ये चार टीमें, तो इसमें यहां पे जो ध्यान देना है कि डीसी का भी नेट रन रेट बहुत ही नीचे है, ठीक है, और ये भी लगभग बाहर है। तो कुल मिला के अब हम मुकाबला बचा है RCB में, एसआरएच में, CSK में, तो तीन टीमों में मुकाबला बचा है। ज्यादा चांसेज हैं, ये थोड़ा बहुत चांसेज इनके रख सकते हैं, लेकिन लगभग मान के चलिए ये भी बाहर है। तो तीन टीमों के बीच मुकाबला है और बेसिकली अब हम उन तीन टीमों पे फोकस करेंगे, ठीक है। तो उन तीन टीमों पे हम फोकस करने वाले हैं। तो हमें मतलब है किससे, RCB से इस वीडियो में। तो पहले देखिए, CSK अगर जीत जाता है ना तो इसको क्वालिफाई होने से किसी का माई का लाल कोई नहीं रोक सकता। तो CSK अगर जीतेगी तो क्वालिफाई हो जाती है, ठीक है। एसआरएच की बात करें तो एसआरएच इवन दोनों मैचेज हारने के बाद भी पहुंच सकती है, वो मैटर करेगा कि कैसा रन रेट होता है। तो अभी हम इनकी बात नहीं करते हैं, अब बात हमें करनी है RCB की। तो RCB के लिए पहली बात यह ध्यान दीजिए कि इनका छह जीत है और बारह पॉइंट ही है, ठीक है। तो कुल मिला के अगर आप देख रहे होंगे ऊपर के जो चार टीमें हैं ना उनके पास ऑलरेडी चौदह पॉइंट है, चार क्या पांच टीमों के पास चौदह पॉइंट है। तो मतलब जब तक ये चौदह पॉइंट करेंगे नहीं पहुंच नहीं सकते। तो अगर ये हार जाते हैं तो नहीं पहुंचेंगे। सिंपल सा क्राइटेरिया है कि हारने पे नहीं पहुंचना, ये ध्यान दीजिएगा। और इवन ड्रॉ भी हो जाता है मुकाबला तब भी नहीं पहुंचेंगे, क्योंकि चौदह पॉइंट इनको चाहिए, ठीक। अब बात आती है कि कुल मिला के इनको जीतना ही जीतना है और मैच किसका किसका इनसे बचा हुआ है। एक मैच बचा हुआ है वो है CSK का और RCB का। तो CSK जीत जाती है तो ऑटोमेटिक पहुंच जाती है, और RCB अगर जीतती है CSK से तो अब मामला आएगा नेट रन रेट पे। वो क्यों? क्योंकि भाई CSK भी 14 पॉइंट पे रह जाएंगे, RCB भी 14 पे रह जाएंगे और इवन चांस है कि एसआरएच भी 14 पे रह सकती है। तो हम इसको भी पॉसिबिलिटी में लेके चलते हैं कि एसआरएच दोनों मैचेज अगर हार जाती है तब क्या होगा। तो फिलहाल के लिए इनको चाहिए चौदह पॉइंट और उसके लिए CSK को हराना ही हराना है, और साथ ही साथ इनको CSK के नेट रन रेट से ऊपर भी जाना होगा। हालांकि इनके लिए एक पॉजिटिव हो सकता है कि अगर एसआरएच दोनों मैचेज हार जाए, ठीक है, तो वो नेट रन रेट वाला मामला ही खत्म हो जाता है। या RCB जैसे ही CSK को हराएगी ना तो इनका कुछ ना कुछ पॉजिटिव में जाएगा, और अगर ये दोनों हारेंगे ना तो सिंपल सी बात है इस नेट रन रेट से ये निगेटिव में जाएंगे। तो RCB जीत जाती है और मतलब जीत जाती है और एसआरएच दोनों हार जाती है तो RCB ऑटोमेटिक पहुंच जाएगी, फिर ये अंतर नहीं देखना पड़ेगा CSK वाला, ठीक है। लेकिन अगर एसआरएच यहां पे एक भी मैच जीत जाता है तो सीधे सीधे इनको CSK के नेट रन रेट से ऊपर जाना पड़ेगा और उस मार्जिन के जो भी मार्जिन बच रहा है नेट रन रेट में ना उसको पार करना पड़ेगा, ठीक है। तो मामला यहां पे समझिएगा, अगर एसआरएच दोनों हार जाती है, RCB जीत जाती है तो डायरेक्ट क्वालिफिकेशन, अगर अगर एसआरएच एक भी जीत गई तो फिर RCB को CSK को हराना भी होगा, साथ ही साथ उनके नेट रन रेट से ऊपर भी जाना होगा। तो कुल मिला के इनके दो ही सिनेरियो हैं, अगर हार जाते हैं तो बाहर, अगर एसआरएच दोनों हार जाती है तो अगर ये जीत जाते हैं और एसआरएच दोनों हार जाती है तो ये डायरेक्ट अंदर, और अगर एसआरएच एक भी जीत जाती है तो फिर CSK को इनको थोड़ा रन मार्जिन से हराना पड़ेगा, और वो मार्जिन क्या होगा वो तो उसी दिन पता चलेगा। लेकिन अगर हम एग्जाम्पल में दो सौ रन का देखें, दो सौ रन पे जो कैलकुलेट किया गया है कि मान लीजिए RCB पहले बैटिंग कर रही है और दो सौ रन बना रही है, तो RCB को अट्ठारह रनों से या उससे ज्यादा से जीतना होगा, तभी वो CSK के मार्जिन को, मतलब नेट रन रेट का जो है मार्जिन है उसको क्रॉस कर पाएंगे। CSK का कुछ घटेगा, RCB का कुछ बढ़ेगा, और अट्ठारह रन से ऊपर अगर दो सौ रन बनाते हैं तो फिर RCB क्वालिफाई कर जाएगी। और RCB अगर सेकंड बैटिंग करती है, ठीक है, तो फिर क्या करना पड़ेगा, तब इनको यह करना पड़ेगा कि भाई 18.1 ओवर में टारगेट को चेंज करना पड़ेगा। मतलब कुछ बड़े अंतर से, बहुत बड़े नहीं लेकिन थोड़े बहुत बड़े अंतर से इनको हराना है। ये 200 अगर स्कोर होता है तब का, और CSK पहले बैटिंग करके 200 बनाती है तब का ये है। बाकी उस दिन वो कितना स्कोर बनाते हैं उस पर अलग अलग मार्जिन वो कैलकुलेट होता रहेगा, ठीक है। तो वो नेट रन रेट उस दिन के उनके स्कोर पर रहेगा, तो ये ध्यान देना है। तो कुल मिला के आपको पता चल गया ना कि कैसे कैलकुलेट होगा, और इनको आ, मतलब CSK को थोड़े अंतर से तो मात देना ही होगा अगर पहुंचना है तो, और बाई चांस एसआरएच दोनों हार जाती है तो फिर वो नहीं देखना है, बस हरा देंगे और ये लोग पहुंच जाएंगे, ठीक है। तो ये इनका पॉसिबिलिटी है। अब बात करते हैं कि भाई क्या झटके पे झटके इनको लग रहे हैं। तो पहला झटका जो लगा, अभी क्या हो रहा था कि टीम इनकी सेटल्ड शुरुआत में नहीं थी, तो आठ में से सात हार गए। फिर इनको अपना एक प्लेइंग इलेवन मालूम चला, नहीं ये जो प्लेइंग इलेवन या ट्वेल्व बोल रहे क्योंकि इंपैक्ट प्लेयर भी आ रहा है, तो ये जो हमारे बारह है ना वो शायद सबसे बढ़िया है इस कॉम्बिनेशन में। फिर वो उसको खिलाने लगे और उसमें ज्यादा चेंजेज नहीं किया, इक्का दुक्का मैचेज में पिच के हिसाब से चेंज किया, तो अगले पांचों मैचेज ये जीत गए और अब कह सकते हैं ना एकदम फ्रंट सीट पे बैठे हुए हैं कि मैं पहुंचूंगा प्लेऑफ में। फ्रंट सीट पे नहीं, मतलब एक तरीके से इनके हम अगर हम बात करें मोमेंटम को देखते हुए, ठीक है। लेकिन इनको एक बड़ा झटका लगा है, टॉपली नहीं खेलेंगे, Will Jacks भी नहीं खेलेंगे। और आपको यह मालूम होना चाहिए कि ये जो पांचों मैचेस जीते ना उसमें Will Jacks का भी बड़ा हाथ रहा है, एक में सेंचुरी लगा दिया, एक में तगड़ा हाफ सेंचुरी बनाए, बॉलिंग बैकअप भी देते हैं। तो कुल मिला के जो इनको एक सेटल्ड कॉम्बिनेशन मिला था वो ब्रेक हो चुका है। तो पहला बड़ा झटका जो प्लेयर्स इनका साथ नहीं दे रहे हैं वो ये है कि Will Jacks Topley अभी एक मैच खेल सकते थे, लेकिन ये लोग बीच में ही छोड़ दिए। तो अगर Will Jacks खेलते तो शायद इनका सेटल्ड प्लेइंग इलेवन होता और फिर जीतने के चांसेस इनके बन सकते थे। लेकिन अब Will Jacks के जगह इनको एक आउट ऑफ फॉर्म खिलाड़ी को प्लेइंग इलेवन में लाना होगा, वो है ग्लेन मैक्सवेल। फॉर्म खराब है लेकिन वो किसी भी दिन, आपको ही मालूम है कि Will Jacks उनके सामने कुछ नहीं है। अगर वो मैच विनिंग परफॉर्मेंस कर दिए ना तो Will Jacks उनके सामने कुछ नहीं है, बस वो फॉर्म में आ जाए। लेकिन फिलहाल फॉर्म गड़बड़ है, उनसे टाइमिंग नहीं हो रहा और आप कभी सोच नहीं सकते कि मैक्सवेल का पांच छह का एवरेज एक ipl सीजन में हो सकता है, लेकिन वो इस सीजन में है। तो अब एक आउट ऑफ फॉर्म खिलाड़ी को खिलाना होगा उनके। तो प्रोबेबल ट्वेल्व जो अब बनता दिखाई दे रहा है RCB का वो स्क्रीन पे, Faf du Plessis, Virat, Rajat Patidar, Maxwell, Cameron Green, DK, Mahipal Lomror, Swapnil Singh, Karn Sharma, Ferguson, Siraj और यश दयाल, ये इनका प्रोबेबल ट्वेल्व बनता दिखाई दे रहा है। तो कुल मिला के एक बड़ा बदलाव तय है इनका CSK के अगेंस्ट, वो ये कि Will Jacks नहीं खेलेंगे, ग्लेन मैक्सवेल खेलेंगे। अब बात करते हैं ईश्वरी कृपा की क्यों जरूरत है इनको, और वो कृपा बरसेगी कि नहीं, लेकिन अगर वो बरस गए ना तो दिक्कत हो सकती है। तो कृपा बनी रहने चाहिए लेकिन वो बरसने नहीं चाहिए। मतलब कि जो इनको कृपा चाहिए वो इंद्रदेव से चाहिए, क्योंकि अगले कुछ दिनों में भारी बारिश के अनुमान है। कहां पे? बेंगलुरु में, और लगातार बारिश हो भी रही है, आज के दिन भी बारिश हो रहा है। और अगर आप एक देख रहे हैं थर्सडे को थोड़ा पार्टली क्लाउडी है, फ्राइडे को फिर भारी बारिश, सैटरडे को भी भारी बारिश, और सत्तर परसेंट चांसेज हैं सैटरडे को बारिश होने के।
और लगातार बारिश हो रही होगी तो पिच भी सही से नहीं रहा होगा, और फिर अगर उस दिन भी बारिश हो गया तो दिक्कत इनके लिए हो जाएगा। तो कुल मिला के अगर बारिश हो गई तो मैंने आपको बताया ना कि अगर टाई भी हो जाता है, क्योंकि ऑलरेडी टीमें चौदह पॉइंट पे हैं, ये बारह पे ही हैं, तो टाई भी हो जाता है तो ये नहीं पहुंचेंगे। तो भाई अगर बारिश हो गई, कृपा बारिश के रूप में अगर हो गई ना, तो फिर ये दिक्कत हो जाएगा इनके लिए और मुकाबला टाई हो जाता है, तो फिर सी RCB ऑटोमेटिकली बिना खेले ही बाहर हो जाएगी और डायरेक्ट CSK पहुंच जाएगी। तो कुल मिला के बारिश वाली कृपा इन पे नहीं होनी चाहिए, तो ईश्वरीय कृपा की जरूरत है कि बारिश ना हो। अगर बारिश हो गई ना तो दिक्कत हो जाएगी। और सबसे बड़ी बात, जो मौसम है, फॉरकास्ट है, वो कहता है कि लगातार इधर बारिश होने के चांसेज हैं और उस दिन भी बारिश की संभावना है। तो कुल मिला के प्लेयर्स तो इनका साथ नहीं दे रहे हैं, साथ ही साथ ईश्वर भी अब उम्मीद करेंगे साथ दें, लेकिन फिलहाल जिसके चांसेज है ना थोड़े कम नजर आ रहे हैं। अगर बारिश हो गई तो प्लेऑफ से ये ऑलरेडी बाहर हो जाएंगे। तो भाई RCB फैंस दिल खोल के रोज दुआ कीजिए, प्रार्थना कीजिए इंद्रदेव से कि उस दिन बारिश ना हो। तो कुल मिला के प्लेऑफ चांसेज यही हैं इनके, और साथ ही साथ क्या इनकी दिक्कत होने वाली है, प्लेइंग इलेवन में क्या चेंजेस होंगे, सब हमने देख लिया। तो आप कमेंट करके अब बताइएगा कि क्या RCB प्लेऑफ में पहुंचने वाला है, और साथ ही साथ आरसीएसके के कौन से प्लेयर इनके लिए खलनायक बनेंगे। मिलते हैं अगले वीडियो में कुछ नए अपडेट के साथ। वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कर दीजिएगा। फाइनल आपको क्या करना है, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल का भी आइकन प्रेस कर देना है, और साथ ही साथ फेसबुक पेज पे है तो पेज को लाइक करना है, शेयर करना है, और साथ ही साथ एक प्यारा सा कमेंट भी डाल दीजिएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में, धन्यवाद।